नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है इकतीस मार्च गुरुवार दोपहर सवा बारह बजे राजस्थान की बारह बड़ी खबरें। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की दसवीं की परीक्षाएँ गुरुवार से शुरू हो गई। इस परीक्षा के लिए कुल दस लाख इक्यानवे हजार अट्ठासी प्रवेशिका परीक्षा के लिए सात हजार दो सौ उनतीस परीक्षार्थी और विशेष योग्य जन श्रेणी में पंद्रह सौ तीस परीक्षार्थी पंजीकृत किए गए हैं। संपूर्ण प्रदेश में सेकेंडरी स्तर की परीक्षाओं के लिए कुल छः हजार अड़सठ परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। परीक्षाएँ प्रातः नौ बजे से ग्यारह पैंतालीस के सत्र में हो रही हैं। दसवीं बोर्ड की परीक्षाएँ छब्बीस अप्रैल को समाप्त होंगी। राजस्थान में गुर्जर नेता कर्नल किरोड़ी सिंह बैंसला का लंबी बीमारी के बाद परलोक गमन हो गया। वे लंबे समय से बीमार थे। उन्होंने गुरुवार को सुबह जयपुर में अपने आवास पर अंतिम सांस ली। कर्नल बैंसला गुर्जर आरक्षण आंदोलन को लेकर देश भर में चर्चित हुए थे। तेज तर्रार छवि वाले गुर्जर नेता कर्नल बैंसला के नेतृत्व में ही राजस्थान से गुर्जर आरक्षण को लेकर बड़ा आंदोलन शुरू हुआ था। देश भर में चर्चित हुए इस आंदोलन में गुर्जर समाज के कई लोग मारे गए थे। बैंसला अंतिम सांस तक गुर्जर आरक्षण के लिए संघर्ष करते रहे। उनके निधन से गुर्जर समाज में शोक की लहर छा गई है। खाटू श्याम मंदिर तीन अप्रैल को शाम चार बजे तक बंद रहेगा। रविवार को बाबा श्याम के विशेष सेवा पूजा होने के कारण मंदिर भक्तों के दर्शन के लिए बंद रहेगा। मंदिर कमेटी ने इस संबंध में सूचना जारी की है। श्री श्याम मंदिर कमेटी के अध्यक्ष शंभू सिंह ने बताया कि तीन अप्रैल को रविवार के दिन सिंजारा पर्व पर बाबा खाटू श्याम की विशेष सेवा पूजा होने के कारण मंदिर को शाम चार बजे तक आम भक्तों के दर्शन के लिए बंद रखा जाएगा। सरिस्का के जंगल में लगी भीषण आग 90 घंटे बाद करीब करीब काबू में कर ली गई। अब वायुसेना का ऑपरेशन पूरा हो गया है। दोनों हेलीकॉप्टर कुछ देर में वापस जाने की तैयारी में हैं। राज्य सरकार के बड़े अफसर प्रमुख सचिव श्रेया ने अलवर आकर पूरी मॉनिटरिंग की। रात को भी अफसरों से जायजा लिया। सुबह भी हेलीकॉप्टर से जंगल का मुआयना कर मॉनिटरिंग की गई। उसके बाद ये तय हुआ कि हेलीकॉप्टर वापस भेजे जा सकते हैं, लेकिन अभी हवा के साथ आग लगने का डर भी है। इस कारण फिजिकल मॉनिटरिंग जारी रहेगी। राजस्थान कांग्रेस में मंत्रियों विधायकों की बेरुखी का असर सदस्यता अभियान पर दिख रहा है। इसके चलते अब तक लक्ष्य का 50 फीसदी सफर भी पार नहीं हुआ है। पूर्व मुख्यमंत्री सचिन पायलट ने विपक्ष में रहते हुए 40 लाख सदस्य बनाए थे। अब पार्टी सत्ता में होते हुए भी इस आंकड़े के आधे हिस्से तक भी नहीं पहुँची है। कांग्रेस हाईकमान ने 50 लाख सदस्य बनाने का लक्ष्य दिया है, परंतु ये संभव दिखाई नहीं दे रहा। कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा भी मान चुके हैं कि मंत्री विधायकों के असहयोग के कारण सदस्यता अभियान का काम धीमा चल रहा है। सीकर में गुरुकुल यूनिवर्सिटी स्कैम में सामने आए नए तथ्यों से वेरिफिकेशन करने वाली कमेटी शुरू से ही सवालों के घेरे में है। सरकार की ओर से अनुमति मिलने के 90 दिन में ही 80 एकड़ कैंपस में यूनिवर्सिटी तैयार हो गई। यूनिवर्सिटी के लिए आवेदन करने वालों ने वेरिफिकेशन टीम को कॉलेज दिखाकर उसे यूनिवर्सिटी कैंपस बता दिया, लेकिन कमेटी को कहीं भी शक नहीं हुआ। महज तीन महीने में अस्सी एकड़ कैंपस में अड़तीस लैब और बासठ हॉल कैसे बन सकते हैं, इसका खुलासा हाल ही में सामने आए कमेटी की सिफारिश के दस्तावेज से हुआ है।
कॉलेज शिक्षा आयुक्तालय ने पहली बार गवर्नमेंट कॉलेज में पीजी प्रीवियस में एडमिशन पॉलिसी में 20 सीटों से कम एडमिशन के मामले में राहत दी है। अब गवर्नमेंट कॉलेजों में 20 से कम एडमिशन होने पर संबंधित विषय में पीजी में कक्षाएं जारी रहेंगी। पाँच से कम एडमिशन होने पर उस सब्जेक्ट का शिक्षण कार्य वर्ष 2021-22 के लिए स्थगित रखा जाएगा। ऐसे में अब शहर के जेडीबी आर्ट्स कॉलेज में इससे राहत मिली है, जबकि अन्य कॉलेजों में बीस से अधिक नामांकन की स्थिति है। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने प्रयोगशाला भर्ती की संशोधित भर्ती विज्ञप्ति निकाली है, जिसके तहत सात पदों का इजाफा करते हुए अब कुल एक हज़ार उन्नीस पदों पर लैब असिस्टेंट की भर्ती की जाएगी। इनमें सात सौ पैंतीस पोस्ट गैर अनुसूचित क्षेत्र और दो सौ चौरासी पोस्ट अनुसूचित क्षेत्र के लिए होंगी। इसके लिए बारहवीं पास उम्मीदवार राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर तेईस अप्रैल तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में क्रूड ऑयल की घटती कीमतों के बावजूद पेट्रोल डीजल की कीमत हर दिन बढ़ रही है। माना जा रहा है कि पेट्रोल डीजल के दामों पर सरकार बीस रुपए लीटर तक बढ़ोतरी कर सकती है। गुरुवार को पेट्रोल सतासी पैसे और डीजल बयासी पैसे महंगा हुआ, जिसके बाद जयपुर में एक लीटर पेट्रोल की कीमत बढ़कर एक सौ चौदह रुपये सात पैसे और डीजल प्रति लीटर की कीमत बढ़कर सत्तानवे रुपये चौबीस पैसे पर पहुंच गई है। राजस्थान में महिला डॉक्टर मामले में सरकार एक्शन मोड में आ गई है। दौसा एसएचओ को हटाने के साथ ही लालसोट के डेप्यूटी को एपीओ कर दिया गया है। जयपुर संभागीय आयुक्त दिनेश कुमार यादव को पूरे मामले की जांच सौंपी गई है। अशोक गहलोत ने बुधवार शाम को मुख्यमंत्री आवास पर हुई उच्च स्तरीय बैठक में ये निर्देश दिए। वहीं धौलपुर में डिस्कॉम ऑफिस में एईएन और जेईएन को पीटने के मामले में भी कार्रवाई की गई। सीएम ने पुलिस अफसरों को निर्देश दिए कि इस घटना में महिला डॉक्टर को सुसाइड के लिए मजबूर करने वालों पर मुकदमा दर्ज कर कड़ी कार्रवाई करें। उदयपुर में अकेडमिक गड़बड़ियों सहित दर्जनों अनियमितताओं के चलते विवादों में घिरी सुखाड़िया यूनिवर्सिटी से एक अब बड़ी वित्तीय गड़बड़ी से जुड़ा मामला सामने आया है। सुखाड़िया यूनिवर्सिटी के कुलपति की प्राइवेट कॉलेजों से जीएसटी नहीं वसूलने की जिद का भार अब यूनिवर्सिटी के छात्रों पर पड़ रहा है। प्राइवेट कॉलेजों से जीएसटी का पैसा वसूल कर सरकार को नहीं जमा कराने के चलते हाल ही में यूनिवर्सिटी ने लगभग 25 लाख रुपए का ब्याज सीजीएसटी को जमा कराया है। प्रदेश की सबसे सुरक्षित हाई सिक्योरिटी अजमेर जेल में बुधवार रात चार हार्डकोर चार हार्डकोर बंदियों की तबीयत बिगड़ गई। जेल प्रशासन ने जिला पुलिस की मदद से कड़ी सुरक्षा के बीच उन्हें जेएलएन अस्पताल में भर्ती कराया। अस्पताल में बंदियों को भर्ती करने के बाद सुरक्षा दृष्टि से हथियारबंद कमांडो ने अस्पताल को सुरक्षा के घेरे में ले लिया। वहीं इमरजेंसी वार्ड में प्राथमिक उपचार देने के दौरान घंटों तक मरीजों की आवाजाही बंद रही। बताया जा रहा है कि ये बंदी जेल बदलने की मांग को लेकर भूख हड़ताल पर थे। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।